अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है PLEADING। आज के इस लेक्चर के अंदर हम जो है PLEADING को समझने की कोशिश करेंगे कि PLEADING की मीनिंग क्या है और PLEADING के जितने भी रूल्स हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली चीज़ कि आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जो हमारा PLEADING का जो ये ऑर्डर है ये इंटरकनेक्टेड है किसके साथ, ऑर्डर सेवन और ऑर्डर एट के साथ। अब ऑर्डर सेवन क्या कहता है, वो बात करता है प्लेंट की, और ऑर्डर एट बात करता है रिटन स्टेटमेंट की। प्लेंट क्या है, रिटन स्टेटमेंट क्या है। जब आप अपना केस दाखिल करते हैं कोर्ट के अंदर, जो प्लेंटिफ साइड, तो फिर आप प्लेंट दाखिल करेंगे। अगर डिफेंडेंट साइड उसका जवाब देता है तो फिर उसको हम रिटन स्टेटमेंट कहते हैं। कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर ये कह रहा है कि PLEADING includes plaint and written statement, यूँ भी कह सकते हैं आप, या PLEADING मीन्स प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट। तो आप PLEADING के थ्रू अपनी प्लेंट दाखिल करेंगे और PLEADING के थ्रू ही अपनी रिटन स्टेटमेंट दाखिल करेंगे। अब PLEADING आई क्यों? It means के PLEADING हमारे पास जो ये ऑर्डर है इसका रीज़न क्या हुआ आने का, इसका जो है रीज़न क्या बना कि हम जो है PLEADING के थ्रू ही प्लेंट दाखिल करें। देखें यहाँ पर ये बात आप जहन में रखें अपनी कि जब भी दोनों पार्टीज़ अगर अपना केस दाखिल करते हैं और वो अपनी बात को ज़्यादातर बढ़ा बढ़ाएंगी, ज़ाहिर सी बात है जब आप अगर कहीं फैसले में भी बैठेंगे तो यहाँ से क्या होता है कि वहाँ पर वो बात ज-, उठा के लेके आता है, वो कोई और बात उठा के लेके आता है, तो it means कि जो डिस्प्यूट है वो ज़्यादा बढ़ता ही रहता है। तो इसका जो कॉन्सेप्ट है आप उसको यूँ भी लिख सकते हैं कि narrow down, narrow down the area of conflict between the parties. Parties के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट आ रहा था उसको नैरो डाउन करने के लिए PLEADING आई, ठीक है। अब हम बात करते हैं रूल टू की, जो बात करता है PLEADING to state material facts and not evidence. देखें जब भी आप अपनी PLEADING के थ्रू अपनी प्लेंट या रिटन स्टेटमेंट बनाएंगे, PLEADING जब भी आप लिखेंगे तो उसके अंदर आप मटीरियल फैक्ट्स लिखेंगे। आप क्या लिखेंगे? मटीरियल फैक्ट्स लिखेंगे, ना कि आप जो है अपने एविडेंस देंगे, ठीक है। वो किस तरीके से कंसाइज नेचर में आप फैक्ट्स लिखेंगे, fact number one, fact number two, fact number three, तो आप जो है इस तरीके से अपने फैक्ट्स को शो करवाएंगे। इस तरीके से नहीं कि आपने अपना जो है एविडेंस भी दाखिल किया। किस तरीके से, लेट सपोज आपका कोई एग्रीमेंट होता है, ए और बी पार्टी का एग्रीमेंट होता है, तो आपने ये लिखना है कि हमारा एग्रीमेंट इस तारीख को हुआ, हमारा एग्रीमेंट जो है इस चीज़ के बारे में हुआ। आप ये नहीं लिखेंगे कि हमारा एग्रीमेंट इस शख्स की मौजूदगी में हुआ। लेट सपोज जैसे कि अगर मैं कहूँ कि खुला का मामला है, तो खुला का केस अगर आता है या फिर जो है डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का केस है, तो वहाँ पर आपने ये लिखना है कि शादी हुई। यहाँ पर आपने ये नहीं लिखना कि शादी हुई हमारे पेरेंट्स की मौजूदगी में या जो है ए और बी सी इन ए बी सी की मौजूदगी में शादी हुई, तो आपने एविडेंस नहीं लिखना है, बल्कि आपने मटेरियल फैक्ट्स को लिखना है। यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया, देखें आप वर्ड्स को देखें, but not the evidence, it means कि एविडेंस यहाँ पर नहीं लिखना है। उसके बाद है फॉर्म्स ऑफ PLEADING। देखें फॉर्म्स ऑफ PLEADING तब होते थे जब ओल्ड, जब अगर हम पीछे चले जाएं बैकवर्ड टाइम में, तो वहाँ पर क्या होता था रिमोट एरिया में या रिमोट टाइम में कि हमारे पास जो PLEADING होती थी, जब हम प्लीड, अपनी प्लेंट दाखिल करते थे, केस दाखिल करते थे, तो उस टाइम पर हम जो है रिटन लिखते थे। किस तरीके से? कंप्यूटराइज नहीं होता था। तो उस टाइम पे हैंड रिटन होती तब वहाँ पर एनेक्स किया जाता था फॉर्म्स ऑफ PLEADING को। तो ये बात कर रहा है जो भी फॉर्म्स होते थे उनको कैरेक्टर वाइज जो है अटैच कर दिया जाता था, ठीक है। उसके बाद है रूल फोर, वो बात करता है particle, particulars to be given where necessary. ये बात कर रहा है जब ज़रूरत हो तो तफसील देनी। किस तरीके से? अगर आप फैक्ट्स लिख रहे हैं, कोई भी आपने फैक्ट लिखा तो उस फैक्ट को आपने कंसाइज नेचर में लिखना है, लेकिन अगर उसकी ज़रूरत है तो वहाँ पर आप उसकी तफसील भी देंगे, उसको ब्रीफ भी करेंगे, ठीक है। उसके बाद है rule five, further and better statement और पर्टिकुलर्स। देखें यहाँ पर ये बात कर रहा है कि बेटर स्टेटमेंट की, क्लेम और defence, better particulars, defend can claim better statement. किस तरीके से? लेट सपोज कि हमारा ए और बी, देखें ए और बी का आपस में कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ और ए और बी के आपस में कई कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं, कई एग्रीमेंट्स हो चुके हैं। अब बी क्या करता है, बी जो है case as a plaintiff case दाखिल करता है ए के ख़िलाफ़ कि मेरे इसकी तरफ पैसे, हम दोनों का आपस में एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और मैं जो है इसकी तरफ जो है क्लेम करता हूँ, मेरे मनी ये जो है मेरे पैसे नहीं दे रहा है, ठीक है। तो अब ए क्या करेगा, ए रिटर्न, रिटर्न स्टेटमेंट दाखिल करने से पहले ये कह सकता है कि आप मुझे फर्दर एंड बेटर स्टेटमेंट दें। बेटर स्टेटमेंट मतलब कि आप ये तो बयान करें कि हमारे एग्रीमेंट्स तो कई हो चुके हैं, आप किस एग्रीमेंट की बात कर रहे हैं, आप कौन से कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं, आप ये भी वजाहत करके लिखें कि कौन से कॉन्ट्रैक्ट में मैंने आपके पैसे खाए हैं, कौन से कॉन्ट्रैक्ट के तहत आप जो है पैसे मुझसे क्लेम कर रहे हैं। तो it means कि यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर डिफेंडेंट चाहे तो डिफेंडेंट अपना बेटर स्टेटमेंट क्लेम कर सकता है। किसके? डब्ल्यू एस, it means के रिटर्न स्टेटमेंट के पहले। उसके बाद है कंडीशन प्रेसिडेंट। कंडीशन प्रेसिडेंट क्या है? देखिए कंडीशन प्रेसिडेंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंडीशन प्रेसिडेंट को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब कंडीशन प्रेसिडेंट देखिए क्या होता है। कंडीशन प्रेसिडेंट यहाँ पर ये कह रहा है आइदर प्लेंटिफ हैज़ परफॉर्म्ड और परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, या तो जो हमारा प्लेंटिफ है वो केस तब लेके जाएगा कोर्ट में, उससे पहले वो ये कहे, वहाँ पर वो ये चीज़ लिखा है कि मैंने ये कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म किया था और उसने नहीं किया, ठीक है। या तो वो ये कहेगा कि मैं ये कॉन्ट्रैक्ट मैं परफॉर्म कर चुका हूँ और डिफेंडेंट ने नहीं किया, या फिर वो ये कहेगा कि मैं जो है कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करना चाहता हूँ और वो नहीं करना चाहता, मैं रेडी हूँ परफॉर्म करने के लिए, मैं कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने के लिए रेडी हूँ लेकिन वो रेडी नहीं है, ठीक है। उसके बाद आ जाए आप सेवन की तरफ। सेवन बात करता है डिपार्चर की। अब सेवन को समझने के लिए हमें जो है इसका रूल सेवनटीन भी समझना पड़ेगा, वो फर्दर हम आगे चल के समझते हैं, लेकिन यहाँ पर भी कुछ थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर कर देते हैं।
Plaint can not be changed but can be change through amendment according six seventeen. यहाँ पर ये कह रहा है no pleading shall except any way amendment arise any new ground to claim or contain any allegation of fact with the previous pleading of the party pleader the same, pleading the same. यहाँ पर ये कह रहा है कि आप जब जो प्लेंटिफ है हमारा वो PLEADING लिखने के बाद, it means कि प्लेंट देने के बाद ये नहीं कह सकता मैं जो है इस, इसको चेंज करना चाहता हूँ, मैं बस यूं ही इसको चेंज करना चाहता हूँ, इसके अंदर मैं नई चीज़ नया फैक्ट उठा के लेके आना चाहता हूँ, ये नई जो है नया ग्राउंड लेके आता है वो, तो ऐसे ही चेंज नहीं होगा। उसके लिए आपको जो है एप्लीकेशन देनी पड़ेगी अमेंडमेंट इन PLEADING, ठीक है, आपको एप्लीकेशन देनी पड़ेगी सिक्स रूल सेवन की। उसके बाद है denial of contract. Denial of contract क्या है? Denial of contract, if you deny from giving so give the reasons. अगर आप जो, अगर आप जो है डिफेंडेंट हैं, अगर आप डिनाई करते हैं इस बात से मेरा इस, इसके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ ही नहीं है, तो आप हर ऐसे ही नहीं डिनाई करेंगे, आप जो है अपना एक रीज़न देंगे, ब्रीफ में लिख के आप ये चीज़ हर एक चीज़ लिखेंगे कि मैंने ऐसा क्यों कहा, मैं अगर डिनाई करता हूँ डिनाई करने के पीछे मेरा रीज़न क्या है। उसके बाद है nine, effect of document to be stated, sufficient in any pleading to state the effect thereof as briefly if, if possible, precise words of the document or any part material. यहाँ पर ये बात कर रहा है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट्स उसके साथ अटैच करेंगे अपनी प्लेंट के साथ या अपनी PLEADING के साथ, जब आप अपनी, अपने डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे तो उस डॉक्यूमेंट्स का हवाला भी देंगे कि मैंने ये ये डॉक्यूमेंट्स अटैच किए, मेरा इसके साथ कोई भी एक्स वाई जेड मेरा इसके साथ एक, एक जो है एग्रीमेंट हुआ है। अब एग्रीमेंट जो मेरा हुआ था वो इस डेट को हुआ था और मैंने उस एग्रीमेंट की कॉपी जो है इस प्लेंट के साथ अटैच कर दी है, ये भी आपने लिखना है। उसके बाद है मेलिक एक्नॉलेजमेंट। मेलिक एक्नॉलेजमेंट, अगर कोई भी शख्स मटीरियली मेलिक फ्रॉडुलेंटली इंटेंशन के साथ या नॉलेज के साथ जो है condition mind of any person, it shall be sufficient to allege the same fact without setting circumstance from which the same is inferred. तो कोई भी अगर मेलिक it means के फ्रॉडुलेंटली कोई केस करता है तो वो यहाँ पर उस चीज़ की बात की जा रही है। उसके बाद ये बात कर रहा है नोटिस, नोटिस क्लेमिंग। यहाँ पर देखें ये इलेवन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इलेवन क्या बात कर रहा है, इलेवन ये बात कर रहा है कि केस दाखिल करने से पहले आपकी कुछ जो है ड्यूटीज़ हैं। किस तरीके से कि आपने केस आप किसी को वार्निंग देते हैं, एज अ वार्निंग आप उसको नोटिस दे देते हैं कि भाई ये एग्रीमेंट आप मेरे साथ पूरा करो वरना मैं जो है आपके खिलाफ केस दाखिल करूँगा कोर्ट में। तो यहाँ पर उस नोटिस की बात की जा रही है। जिस तरीके से अगर आप डैमेजेस किसी के खिलाफ क्लेम करते हैं तो डैमेजेस उसके खिलाफ क्लेम करने से पहले ये आप, आप ये नेसेसरी है कि आप उसको जो है नोटिस दें। अगर वो नोटिस लेने के बाद भी अगर वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है तो फिर आप जो है उसके खिलाफ केस दाखिल करें। अब आपने अगर उसके, उसके, उसको जो है नोटिस किए हैं तो आपने ये भी यहाँ पर लिखना है PLEADING के अंदर कि आपने उसको उस डेट को नोटिस किया लेकिन उसने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया।
जहाँ, लेकिन यहाँ ये वहाँ पर होगा जहाँ पर नोटिस देना ज़रूरी है। उसके बाद है इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट और रिलेशन, लेटर और conservation of otherwise from the number of circumstances, conservation of circumstances without setting them out in detail. यहाँ पर ये बात कर रहा है कि लेट सपोज के प्लेंटिफ और डिफेंडेंट की केस दाखिल होने से पहले ही जो है कुछ कम्युनिकेशन चल रही हैं, किस तरह थ्रू लेटर, थ्रू जो है करस्पेंडेंस, वो आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं लेटर्स के थ्रू। तो यहाँ पर हर लेटर की डिटेल लिखना ज़रूरी नहीं है, आप सिर्फ कोर्ट को फैक्ट्स के अंदर ये लिख दें कि मैंने इस तारीख को इसको जो है लेटर भेजा, फिर उसने उस तारीख को मुझे रिटर्न में रिप्लाई किया और फिर, फिर मैंने उस डेट को उसको लिख के दिया। डिटेल देना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ रेफरेंस ही काफ़ी है। उसके बाद है presumption of law. Presumption of law, यहाँ पर वो प्रिजम्पशन ऑफ लॉ मीन्स कि लॉ एक चीज़ को प्रिज्यूम करता है। तो यहाँ पर ये बात की जा रही है अगर बर्डन ऑफ प्रूफ पार्टी पर है तो ऐसी कोई भी चीज़ देना ज़रूरी नहीं है। किस तरीके से, लॉ प्रिज्यूम एज फेवर और as to which the burden of proof lies upon the other side unless the same has first been specifically denied. अगर स्पेसिफिकली कोई डिनाई कर देता है, किस तरीके से, यहाँ पर आपको एक रूल समझना बहुत नेसेसरी है। वो रूल ये है, the burden of proof lies upon asserts not upon whose denies. जो डिनाई करता है उस पर बर्डन ऑफ प्रूफ लाई नहीं करता, जो अदर अनदर पार्टी है वो जो है उसको प्रूफ करेगी। उसके बाद है pleading to be signed, it means कि जो PLEADING होगी उसके ऊपर आपके दस्तखत होंगे। उसके बाद है verification of PLEADING। Verification of PLEADING ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रूल 15। इसके अंदर क्या बताया गया है कि आप जो भी प्लीडिंग्स देंगे उसके अंदर वेरिफिकेशन करेंगे। वेरिफिकेशन किस तरीके से, जो भी पार्टी है, अब वो पार्टी क्या करेगी, वो पार्टी ओथ लेगी, ओथ लेगी कि मैं कसम अपना हलफनामा उठाता हूँ कि मैंने इसके अंदर जो जो बातें लिखी हैं वो बिल्कुल सही हैं, वो बिल्कुल करेक्ट हैं, अगर मैं झूठा हूँ तो मुझ पर अल्लाह का कहर नाजिल हो। वो इस तरीके की भी हलफ उठाते हैं, या फिर वो ये भी कहते हैं कि मैं अगर झूठ कह रहा हूँ तो मैं जो है इस वक्त ही इस्लाम से खारिज हो जाऊँ। तो ये खैर ये वही एक हमारा रूल है जिसके तहत अगर मैं कहूँ कि वकीलों की आखिरत ख़राब है। और वेरिफिकेशन ऑफ PLEADING के अंदर क्या होता है कि एक वकील ही है जो PLEADING बनाता है, एक वकील ही है जो कि PLEADING या प्लेंट आपका रिटन स्टेटमेंट थ्रू PLEADING बना, बना कर देता है आपको, और उसके बाद वकील ही आपको गाइड करता है कि आप जो है कोर्ट के अंदर ये गवाही दीजिएगा या आप कोर्ट के अंदर अपना ओथ लीजिएगा, क्योंकि ओथ वकील नहीं लेता, ओथ जो है हमारी पार्टीज़ लेती हैं। अब पार्टीज़ जब ओथ ले रही हैं तो किसके कहने पर ले रही हैं, वो जाहिर सी बात है वो हमारे वकील साहब के कहने के ऊपर ही ले रही हैं। खैर उसके बाद है रूल 16 स्ट्राइकिंग आउट प्लीडिंग्स। यहाँ पर रूल 16 और 17 को समझना बहुत ही नेसेसरी है। रूल 16 कह रहा है स्ट्राइकिंग आउट प्लीडिंग्स, प्लीडिंग्स को स्ट्राइक आउट करवाना। यहाँ देखें इन प्रैक्टिस अगर हम देखें तो ये जो है रूल है अप्लाई यहाँ पर नहीं होता है प्रैक्टिस के अंदर, लेकिन ये रूल इस वजह से समझना ज़रूरी है कि आप इसको प्रैक्टिस में ला सकते हैं। किस तरीके से कि लेट सपोज कि ए और बी की आपस में शादी हो चुकी है। अब ए जो है, ए मेल है, बी फीमेल है। बी क्या करती है, बी जो है ए के ख़िलाफ़ खुला का केस दाखिल करती है और उस खुला के केस के अंदर ये लिखती है कि ग्राउंड्स ये लिखती है या फैक्ट्स या ग्राउंड्स, फैक्ट्स ये लिखती है कि मेरा शोहर जो है वो ज़ानी है, मेरा शोहर जो है वो दूसरी औरतों के पास जाता है, मेरा शोहर शराबी है, मेरा शोहर जो है मुझे मारपीट करता है, घर के अंदर मुझे ख़र्चा नहीं देता, मुझे नानो नफ़का नहीं देता, मुझे मेरे, मेरे को जो है मुझसे मुझ मेरे ऊपर बहुत सारा ज़्यादा ज़्यादतियाँ करता है, वो ये सारी चीज़ें लिखती है। अब यहाँ पर क्या है कि ए जो उसका हस्बैंड है वो यहाँ पर रिटन स्टेटमेंट में ये चीज़ लिख सकता है कि सबसे पहले रिटन स्टेटमेंट देने से पहले तो आप ये चीज़ स्ट्राइक आउट करवाएं, ये सेक्शंस जो है डिलीट, डिलीट करवाएं जो इमोरल, इमोरल जो दावे हैं इसके या इमोरल जो फैक्ट्स हैं इसके, वो सबसे पहले स्ट्राइक आउट करें, स्ट्राइक आउट में इसके डिलीट करें। कौन कौन से कि इसने कहा कि मैं शराबी हूँ, पहली बात तो मैं शराबी नहीं हूँ, आप मेरे जो है रिलेटिव से या जो मेरे करीब करीब लोग रहते हैं उनसे पूछ सकते हैं। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ ये कि वो कह रही है कि मैं जो है ज़ानी, ज़ानी हूँ, ये एलिगेशन है, ये डिफेम, डिफेमेशन में भी आप, आप जा सकते हैं, ठीक है ना। तो ये कहना कि वो जो है एक्स वाई जेड कोई भी ऐसा फैक्ट है तो आप उसको स्ट्राइक आउट करवाएं, करवा सकते हैं। स्ट्राइक आउट मतलब कि उसको निकलवाना, उसको डिलीट करवाना। खैर उसके बाद है अमेंडमेंट इन PLEADING। अब आपको अपनी PLEADING अमेंड करवानी है। अमेंड किस तरीके से? The court may at any stage of the proceeding, यहाँ पर ये बात याद रखनी है कि किसी कोर्ट जो है किसी भी स्टेज पर, प्रोसीडिंग के किसी भी स्टेज पर आपकी PLEADING को अमेंड कर सकती है, ठीक है। Either party has pleadings in such manner, such terms be just and all such amendments shall be made as necessary for the purpose of the real question or in controversy between the parties. देखें, जब भी आप एप्लीकेशन देंगे, प्लेंटिफ अगर एप्लीकेशन देता है PLEADING के अंदर अमेंडमेंट की, तो फिर जो है फिर क्या होगा, डिफेंडेंट साइड को ये एप्लीकेशन या फिर जो है कोर्ट कहेगी कि इन्होंने एप्लीकेशन दी है अमेंडमेंट इन PLEADING की, अब आपका क्या कहना है, तो दोनों पार्टीज़ को कोर्ट सुनेगी, उसके बाद अमेंडमेंट करेगी। उसके बाद लास्ट क्या कहता है, उसके बाद लास्ट जो हमारा कहता है failure to amend after order, कि फेलियर हो जाए किस तरीके से अमेंडमेंट में। ये कह रहा है कि if, if no time has been limited then within 14 days from the date of the order. 14 days का टाइम दिया गया होता है कि 14 डेज के अंदर आप जो है अमेंडमेंट इन PLEADING करवा सकते हैं। उसके बाद unless the time has extended, अगर टाइम प्रिस्क्राइब नहीं है तो फिर क्या होगा, फिर आप एप्लीकेशन देंगे किस चीज़ की, एक्सटेंशन इन टाइम की, कि मुझे टाइम को, मेरे टाइम को एक्सटेंड कर दिया जाए। तो फेलियर को समझना बहुत ही ईजी है, अगर आप इसकी वर्डिंग समझेंगे तो भी आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये था हमारा ऑर्डर 16।
जिसके अंदर हमने पढ़ा pleadings in general. Next class में हम जो है स्टडी करेंगे प्लेंट और उसके बाद रिटन स्टेटमेंट। खैर, ये जो हमारा ऑर्डर था ये बात कर रहा था किसके बारे में, PLEADING के बारे में। PLEADING होती क्या है? PLEADING में अगर आपको सिंपल वर्डिंग में कहूँ कि आप अगर टाइपिंग करेंगे, अगर आप जो है किसी भी वकील के पास जाते हैं सीखने के लिए एज अ जूनियर, तो वो आपसे सबसे पहले PLEADING ही करवाता है। PLEADING मतलब कि वो आपसे केस ड्राफ्ट करवाता है। उसके अंदर ही PLEADING का वैसे एक पूरा का पूरा एक सब्जेक्ट भी है, ठीक है ना। खैर, अब यहाँ पर क्या होगा कि आप जब PLEADING के अंदर देखेंगे कि PLEADING के अंदर वन टू थ्री ऐसे फैक्ट्स दिए होते हैं। तो यहाँ पर यही बात कर रहा है कि आप जब PLEADING लिखेंगे तो अपने फैक्ट्स को लिखेंगे, वन करके, टू करके, सी थ्री करके। जब आप एक केस देख, कभी भी आप केस देख लीजिएगा एक प्लेंट की सूरत में या एक रिटन स्टेटमेंट की सूरत में, तो आपको PLEADING समझ में आ जाएगी। होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा। Thank you, that's all.